गाइस आज के इस वीडियो पे मैं बात करने बाला हूँ Facebook monetization से related सारे query question doubt को लेके जो आपके दुआरा मेरी ही channel पे पूछा गया है पिछले किछ दिनों में तो वीडियो होने बाला है बहुत ही informative तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखते रहे ना अगर कोई भी दोस्त मेर चैनल पे अभी नेने आये हो तो चैनल को जरूर सस्क्राइब कर लेना क्योंकि ऐसे वीडियो में आपने चैनल पे हमेशा लाता हूँ और आगे भी लाता रहूंगा नोमोर फर्दर दिले चलिए वीडियो के मुद्दे पे आते हैं और समझने की कोशिश करते हैं वही सारे दर्शक के दुआरा के हम कैसे हमारे जो payment option है उसको set करें जहाँ पे पूछा दाता है text ID के बारे में तो text ID जो है वो कौन सा डाले तो दोस्तों मैं सबसे पहले आप लोगों को बोल दूँँगा Facebook का क्या कहना है इसके ऊपर तो दोस्तों Facebook का कहना है everyone else outside the US and Europe should select the text ID others तो आप आपको सबसे पहले वहाँ पर जाके text ID others बाला जो option है उसको select करना है अगर आपका जो page है वो individual page है तो आपको select करना है दोस्तों आपका कोई भी national identification जो होता है जैसे के passport हो गया जैसे के आपका ID card हो गया जो government ID card होता है उसका या फिर other card हो गया जो government के द्वारा होता है वहां स आपका काम और अगर आपका जो page है वो business page है तो आपका काम और थोड़ा आसान हो जाता है क्योंकि business अगर आपका registered है तो आपको एक text प्रे करते हो तो आपका text जो unique identity number है वो रहता है business के pin number पे pin number पे तो वो आप लोग डाल दोगे तो आपका जो काम है वो हो गया बस तो यह related जो query मेरे channel पर आया था इसका solution तो next जो दोस्तो question है वो है what if my bank account not receive USD मतलब के dollar अगर आपका bank जो है वो directly नहीं लेता है dollar amount जो facebook हमेशा dollar ही send करता है तो आप क्या करोगे तो आपको क्या कुछ setting है जो करना परेगा तो दोस्तों यहापे मैं बोलूँगा अगर आपका जो bank है वो intermediate मतलब के जो bank है वो dollar को पैसे में मतलब rupees पे convert करके amount जो है वो आपको pay नहीं कर रहा है आपके account पे तो आपको जो सारे setting है वो करना है वो उसके बारे में मैं बोलूँगा एक करके तो सबसे पहले आपको check करना परेगा आपका bank है वो जो payment है जो USD में आते है dollar में आते है वो rupees में convert करके आपको provide करता है के नहीं करता है आपका bank dollar को rupees में convert करता है के नहीं करता है ये आपको सबसे पहले जानना परेगा आपके bank के ओर से तो आपको bank को संपर करके इस doubt को आपको clear करना परेगा उसके बाद है अगर आपका bank जो है वो intermediate country मतलब बाहर का जो country है उसका जो payment है उसको accept करता है कि नहीं करता है वो भी आपको आपके bank बालों से ही जानना परेगा और उसके बार जो तीसरा point है वो है swift code swift code के बारे में बहुत सारे लोगों को बहुत सारे doubt है यह swift code जो है वो कहां से मिलेगा कैसे लोगा तो मान लो कि आपका जो bank है उसके आप direct जाके फूस सकते हो आपके bank manager को कि आपका bank का swift code कौन सा है नहीं तो आप google भी कर सकते हो आपके bank के branch name से आप लोग google करके आपका swift code है उसके बारे में जानके वो भी आप लोग आपके payment option में include कर सकते हो अगर आपका bank जो है वो intermediate जो payment है वो बाहर बाला payment जो dollar में आता है वो लेता है तो आपका लिए यह काम आसान हो जाएगा आपको सिर्फ आपके जो account है उसको link करना है facebook payment option पे तो आपका जो payment है वो आपके account पे घुस जाएगा तो आशा करता हो यह जो doubt है dollar बाला अगर dollar में facebook send करता है तो हमको payment कैसे लेना है यह भी clear हो गया है आपको सिर्फ एक bank account create करना पर रहेगा जो bank जो बाहर बाला USD आता है उसको convert करके इंडियन रुपी में देता है वुसी bank में आपको account create करना करके बाद आपको उस account को link करना है आपके facebook जो payment account option है उस पे बस आपका काम हो गया तो आशा कर तो यह doubt भी आप ल receive करूँगा तो दोस्तो इस question का जो answer है वो है हर महीने 21 तारिक को आपको facebook का जो payment है वो आपके bank में आएगा तो अगर आपका जो bank है वो direct नहीं लेता है इंटरमेडियन लेता है तो आपको ऐसा भी हो सकता है कि 21 को ही आपको payment ना receive हो उसके लिए bank थोरा समय लेता है दो दिन तिन दिन बाद मिले मगर facebook जो है आपको payment भेज़ेगा हर महीने 21 तारिक को 21 तारिक को आपको facebook के ओर से payment जो है वो भेज दिया जाता है इहाँ पे दोस्तो आप लोगों को समझने का एक बहुत बहुत important बात है 21 तारिक हो गया मतलब कि 21 तारिक हो गया मगर मेरा जो payment है वो मे यह हुआ तो आपको क्या करना है तो यहाँ पे दोस्तों जो बोला गया है facebook के ओर से वो है keep in mind that if the status show rejected or pending मतलब कि आपका जो payment है वो अगर payment option में मतलब facebook के जो आपका account है वहाँ पे page के account में आप लोग जाके देख रहा हो वहाँ पे show कर रहा है आपका जो payment है वो pending है या फिर rejected है तो आपको तुरन जो काम करना है आपके bank से संपर्क करना है क्यों मेरा जो payment facebook बालों ने भेजा है जो USD डॉलार में भेजता है वो क्यों आप लोगों ने reject किया है इसका समाधान आपको bank से मिलेगा आप bank से direct संपर करके push सकते हो क्यों payment नहीं आया है इसके पीछे बहुत सारे reason होता है जिन में से सारे reason में आभी आप लोगे साथ share करने बाला हूँ इन में से एक reason दोस्तों ये होता है payment pending तब रहता है या फिर rejected तब रहता है जब आपका bank intermediate bank ना हो मतलब कि बाहर से जो dollar पे पैसा आता है उसको accept नहीं करते है उसको reject करते है ये एक reason हो सकता है अग पर ये reject आ रहा है तो आपको फिर से उसको review करना है आपको check करना है आपके bank पर जाके कि आपका जो bank है वो बाहर का amount पैमेंट आता है वो receive करता है rupes में convert करके आपको देता है कि नहीं देता है तो आपको ऐसा bank ढूमना परेगा जो bank payment को convert करके देता है और उस bank account को आपको facebook payment option में add करना परेगा नहीं तो आपको पैसा जो है वो आप कमाते हुए भी आपका जो account है उस पे नहीं आएगा बहुत सारे दोस्तों को इसके लिए भी payment नहीं मिल रहा है और भी सारे reason है क्यों payment pending या फिर rejected होता है तो दोस्तों rejected होने का तो यही होता है कि अगर आपने accurately आपक country name आपने ठीक से डाला के नहीं swift code जो होता है वो आपने ठीक से डाला के नहीं तो यह तीन चीज़े आपको ध्यान रखना है और उसके इलाभा आपका जो email ID आप लोग डालते हो वो बराबर है के नहीं आपका जो name है जो आपका unique identification name है उससे match करके आपने डाला के नहीं यह सारे चीज़ को आपको फिर से review करके डालना होगा तो ही आप next month को वो ही payment जो pending रहेगा वो आपको मिल जाएगा दोस्तो इसके इलाभा जो reason होता है कि मैंने channel already जो facebook page है वो already monetize हो गया है मैं earning कर रहा हूं मगर मुझे 21 तारिक को payment नहीं आया है उसका क्या reason है दोस्तो आपको ये भी जानना परेगा कि आपके जो facebook payment के खाते हैं उस पे 100 dollar amount हुआ के नहीं क्योंकि 100 dollar जब तक नहीं होगा तब तक facebook जो है आपका payment release नहीं करेगा 100 dollar होने के बाद ही facebook जो है वो 21 के बाद payment send करता है मतलब कि 21 तारिक को जो आपको payment मिलेगा वो 100 dollar या इससे ज़्यादा होने से ही मिलेगा इससे कम अगर आपका earning रहा तो आपको facebook के दुआरा वो amount send नहीं किया जाएगा ये भी आपको दियान में रखना है इसके लिए आपको payment option में जाके invoice चेक करना है जो आपके mail पे भी कभी कभी आता होगा आपको वो नजर रखना है कि आपका जो earning है वो 100 dollar हुआ है कि नहीं हुआ है अगर हुआ है तो ही आपका जो payment वो आने बाला है अगर नहीं आया है 21 के बाद भी तो आपको आपके bank पे सबसे पहले संपर्क करना है और आपको check करना है कि आपका जो bank आपने add किया है वो intermediate payment जो है dollar पे आता है उसको convert करके रूपीज पे देता है कि नह मैंने तो मेरे facebook page monetize करके बैठा हूँ मेरा earning हो रहा है मगर मुझे पैसा क्यों नहीं मिल रहा है मेरे account में तो इसका बहुत सारा reason होता है जो मैंने आप लोगों के साथ थोड़ा बहुत share किया है उसके इलाभा भी दोस्तो चार ऐसा बहुत important question है जो मेरे channel पे पूछा गया है मेरे दशक के दुआरा तो वो चार question मैंने आज इस वीडियो पे लिया है जो कि आप लोगों को भी बहुत helpful रहेगा monetization के बारे में issue के बारे में जानने के लिए तो दोस्तो ये जो चार question है सबसे पहला question है बिक्रम सिंग का तो बिक्रम सिंग जी पूछा है मुझे कि मेरा आप से एक question है मेरा page eligible हुआ है और hundred dollar भी हो गया है payment setting भी complete कर रखी है लेकिन sir hundred dollar कब bank में आता है ये जानना है मुझे तो दोस्त अगर आपने ये सारे चीज़ करके रखा है और आपका जो payment है वो अभी तक नहीं मिला है उसका reason ये हो सकता है कि आप 21 days से पहले आप चेक कर र आता है तो आप 21 पर आगर नहीं आया है तो दो दिन तीन दिन वेट कर लीजिए payment आ जाएगा अगर उसके बाद भी नहीं आया है तो आपको आपके bank से संपर करना है कि जो आपका amount है वो pending है या rejected है वो चेक कर लेना है अगर आपका rejected हो तो आप मान सकते हो कि आपका जो bank है वो intermediate payment नहीं लेता है डॉलर को रुपिस पे change करके नहीं देता है तो आपको क्या करना है परेगा आपको facebook payment option पे जाके वो ही bank पे खाता खोलना परेगा जहाँ पे intermediate जो amount है जो आता है जो डॉलर को convert करके रुपिस में देता है ऐसा bank पे आपका खाता खोलके उस account को आपको link क करना परेगा facebook payment option में तो ही next time 21 तारिक को payment मिल जाएगा आशा करता हूँ यह जो मैंने आप आपका question लिया है आपके लिए बहुत ही helpful रहेगा और बाकी दर्शक भी यह जानके आपको भी बहुत सारे knowledge मिला होगा तो दोस्तों second question जो पूछा गया है मेरे दर्शक दौरा वह ह हाइदर बर्मन तो हेरी बर्मन या हाइदर बर्मन जो भी है उनका question था के sir monetization होकने के बाद money climb कैसे करेंगे कोई app है क्या जिसके through कर सकते है तो दोस्त मैं यह बोलना चाता हूँ कोई भी app की जरूरत नहीं है आपको सिर्फ facebook payment का जो option रहता है pay layout setting वहाँ पे जाके आपको आपका जो bank detail है उस पे भरना होता है तो मैंने तो इस वीडियो पे पहले भी बता दिया आपको क्या कुछ चीज़े है जो भरना है वो सब आप लोग भर दोगे तो 21 के बाद अगर आपका 100 डॉलर से उपर हो गया आपका page जो है already monetize हो गया तो earning जो है वो आपके bank के खाते पर आ जाएगा तो आशा अशागरताव यह query आपका clear हो गया है तो थार्ड जो question है वो है ओमकर प्रकास के द्वारा ओम प्रकास जी मुझसे यह question पूछा है कि सर अगर 60 दिन में 10,000 follower और 30,000 minute watch time नहीं हुआ तो क्या मेरा जो facebook page है वो monetize नहीं हो सकता है दोस्त आपका अगर page है जिसमे 1000-10,000 subscriber मतलब के follower जो है वो पूरा हो गया है मगर 30,000 watch time पूरा नहीं हुआ है तो आपको डरने की कोई बात नहीं है यह ऐसा नहीं है कि last 60 days में होना चाहिए इसका मतलब यह नहीं कि जो अब भी आ 10,000 जो follower है उसका जो सीमा है वो पार कर लेगा उसके बाद wait करेगा monetization के लिए ताकि आपका जो 30,000 watch time है वो भी पूरा हो जाए वो देखेगा कि जो आपका 10,000 follower हुआ है उस time से लेके कब आपका 30,000 जो follower है watch time है वो पूरा होता है जैसे ही पूरा होगा तो वो review में जाएग आपका channel पूरा eligible है और आपने apply करके रखा है तो तो इसका कोई भी आपको डरने की बात नहीं है आपका जो monetization है वो 100% कभी भी approve होगा अगर आपने जितना सारा guideline है उसको fulfill कर लिया बस तो आशागर तो ये doubt भी आपका clear हो गया होगा और hot sexy जो viewer है उनका पूछना है भाई please एक account से दो Facebook page होगा तो कोई problem है क्या monetization को लेके अगर आपका एक ही account है उसमें से आपने दो क्या तीन भी page बनाया है तो monetization में कोई भी दिक्कत नहीं आएगा आपको जो सिर्फ follow करना है वो है Facebook community guideline, Facebook copyright guideline, Facebook page guideline, Facebook monetization का जितने सारे rules and regulation है बस उसको follow करना है तो आप n number of page को भी monet monetize कर सकते हो ऐसा कुछ भी चीज नहीं है कि एक ही page एक account से monetize होगा तो आशा करता हूँ आज के ये वीडियो आप लोगो के लिए बहुत ही helpful रहा है helpful रहा है तो वीडियो को ज़रू कर देना एक like कोई भी दोस्त मेरे चैनल पर अभी नहीं नहीं हो तो चैनल को कर लेना सब subscribe क्योंकि ऐसे वीडियो आप लोगों को हमेशा मिलता रहेगा आज के इस वीडियो में इतना है दोस्तों तब तक आप लोग खुश रहो आबाद रहो और ममी पापा का नाम करो दोस्तों बाई